जब जब सुक्देव जी परिक्षी जी के जविते है的话। सुनाइब जाती है। कई-खी पावर ब्रिक्षी जाते हैंगे। अम्रिक्षी तो सबको जबुँत है। इसका मतलब क्या है? इसको ज़स्तार से कहिने। शुक्देव जी कहते हैं कि दुर्वासा के शाप से इंद्र का स्वर्ग बली ने छिल लिया था दुर्वासा का स्वाप इंद्र को लगा लोग एक और कथा आगा ऐसे कथा में अंतर कथा चलती रहती हुआ क्या था दुर्वासा को किसे ने माला पेहना था वो माला बहुत खुश थे तो इंदर को पहना दिये और इंदर निकाल के अपने हाथी को पहना दिये दुरवासर जी के साफ नहीं है पहाती ने तोड़ करके मसल भी है पहरे से गुस्सा आ गया जुर्वासा बहुत अभिमान है जिस स्वर्ग के सिहासर के कारण जा ते रहे स्वर्ग चला जाए बस गया अब क्या हुआ बल्ली को जैसे ही पता चला वो आकर इंद्र से स्वर्ग चिंजिया देवगर भगवान के स्थुति किये भगवान प्रगटो कर उपदेश किये कि देखो चिंता मत करो कोई बहुत बात बिगड़ने वाली नहीं है इस समय असुरों पर काल की किरपा है देखो एक काल भी बड़ी चीछ है करते हैं खुदा महरवान तो गदा पहलवान ऐसे हमको किसे ने सुनाया है कि प्रगव की किरपा अगर हम पर है तो हमारों को ये बाल बेगाता नहीं करता है तो इस समय तुम्हारे उपर किरपा नहीं है इसका मतलब यह है और अभी पक्ष है सम समय है असुरों के हाथ आए जागर उनसे मित्रता कर लो जो बलवान लोग होते हैं उनसे लडाई नहीं करते हैं उनसे संदी कर लोगते है फिर क्या होगा एक कथा था एक युहा था था और एक साप तो साप जो है सपेरे के होते हैं डोलची जैसा उसमें बंद हो गया था तो घर में तो चुआ रहे थे हैं उसने का चुआ वाई चुआ वाई जर्ण मेरा दोलची काड देते दिमें निकल जाता तो उसने कहा कि नहीं नहीं तुम अफो खा जाओंगे भुला कसम से मैं तुमको छुणा भी नहीं नहीं और विश्वास कर जेता है और उसका वो जो अंदर बंद उसको का लेता है वो जिए निकल आग जोग से बोग लगा देता है साथ चुए का काम बहुं जाने पर उनके साथ भी असर कर सकते दुछ भी लोगों के साथ अमरित पिलाने का प्रत्न करो तुम लोग बिना बिलम किये दोनों में दोस्ती हो जाती है और छल जो है न अगर ठीक काम के लिए किया जाए तो छल नहीं क्रिष्ट भगवान ने तो भाग महा भारत में नहीं छल किया गया कई जगे पर छल करके पांड़ों को बचाया है तो अच्छे लोगों के लिए चल करना अच्छे काम के लिए चल करना बुरा देना अब पती ने पूचा कहा जाती हो तुमको दिया था 2,000 रूपे क्या कि आइसे तो अब दुकांगे जोट नहीं बोलना चाहिए तो देवताओं और बैत्यों में मित्रता हो गई और उसके बाद निश्य हुआ कि अब जो है अम्रित का मंधन किया जाएगा तो मंदर गिरी को उठा कर लाए वासुकी नाग का एक नाग था बहुत लंबा चोड़ा उसको रसी की तरह उसमें लपेट देए अब एक समस्या क्या आई कि ये वासुकी नाग जो ना बहुत जहरीला था खतर नाग करता क्या था जब में स्वास चोड़ता था लेता था ना तो बहुत जहरीला आग की तरह से जलने वाली इसके जर से ज्वाला निकवती थे भगवान जानते थे दिवताओं के दिमाग और असुनों के भी रेक्टेओं के भगवान ने दिवताओं से कहा देखो तुम लोग जो है ना जब मांग होगी ना तो कहना कि हम लोग जो है ना वासुकी का सर पकड़के मंतर करेंगे तो ऐसा ही हुआ देखो उनका अरे अरे हम तुमसे किस मामले में काम है मुझ खाओ खागड़के क्योंकि भगवान का मालूम अथा देखते लोगे उना उल्टा ही चलिए हमारे बीज में कुछ लोग होते हैं उनको समझाओ ना तो नहीं समझते हैं मत करो तो करेंगे हचा कर लो नहीं करेंगे उल्टा बुद्धी चलिए समझते हैं मत नहीं लगा वह जो पत्त जो मध्राचत था नीच अच अच अधसने लगा तो भगवान वहां कच्छा पवतार ले करके उसको धारंके बुले कच्छा भगवान की चैना मंतन होने पर वह वासुकी नाप रफकार लेने लगा और दैथते लोग जुलस जुलस के बिलकुर लगता था अंबर जाए जाए यहां पर भागवत में एक बात आता है बुद्धिर यस्य बलं तस्या जिसके पास दिद्धी है वहीं बद्वान है शरी से बद्वान बद् बद्वान ने देवताओं को बुद्धी दे दिया कि पहले सर पकड़ोगे तो असुर कहेंगे कि हमको सर पकड़ना है तो फिर तुम अहसान से पोच पड़ना अगर काओ कि पोच पकड़ना हम पोच पकड़ना हम लोग के लिगए पे जब मंतन हुआ चो उसमें से हलाल वि जीवन के हर अच्छे कारे में सबसे पहले आए तो विस क्या है जब कोई अच्छे कारे को चर्मा शुरू करेंगे तो आपको अनिक प्रकार की बाधाय, अडचने, विपरीत परिस्थितियां आएंगे उसमें बिचिदित नहीं नहीं, अपनी आत्र जारी आठाया है, सब लोग भगवार मस्यों के पास गया है, तो विस से पूरा लोग लग रहा था जल जाए जाए प्रारखा किये, आप समस्त प्राणियों के आत्मा हैं प्रभु जीवन दारता दे आप हम लोगों की बड़ी हालत प्राब हो चुकी है इस विस के कारण, किसी तरह इस विस से हमें रच्छा प्ज़ान करिये, हमें बचाईये ना था शंका जी, बुद भुले में बहुत कर पालू आँगा अपने सत्थी की बात, जो पत्नी है ना उनकी बात भी ने सुनते हैं शिवजी ने कहा खेद देवे, बड़े खेद के साथ लोग बात कहना पड़ा देखो समद्र मंतर से निकले वे कालोट विस्ट के कारण प्रजाप पर कितना दुख हो है इन विचारे किसी प्रकार अपने प्राणों की रख्षा करना चाहते हैं इस समय यह मेरा कर्तब्य है कि मैं इहें बचाओ आँगा तो विस्ट को लेते हैं और गले में उसको रोग लेते हैं मीचे उतरें तो प्रभुराम और सती दोनों रिदय में निवास का स्रिए इसलिए गले में उसको धारिन कर लेते हैं तब से भगवानी संकर का पढ़ गया नील कड कर आँगा अब इसके बात क्या होता है एक घुड़ा निगलता है जिसका नाम पुचल श्रवा जिसे बली ने माग लिया बली ने कहा ये घुड़ा हमको चाहिए इसे हमें प्रदाट कर दीजिए दे दिया गया उसको ये रावत निकला तो इंद्र ने उसे भी लिया आगे लक्ष्मी ही प्रगठ होने सारे लोग जो सुए थे जागते पैसे बली ताक्राव अगर दसलपा नीचे गिर जाता है तो पका है कि कोई न कोई नजर पढ़ता है और कई लोग तो सोचते रहते हैं कास ही तो योल बाजार करने जा रहे हैं एक हजार की गंडी गिर जादे ता अच्छा अपनी नहीं गिर जादे दूसरे गिर और पीजे से हमी पावस्ते से नहीं रहे हैं से हमी आपनी कोफ़ीता अपनी कोफ़ीता तो मैं पादा नी किसका में मुझेव बस है पाज रच्छा से रग्या भस में पाजा गर में होगा कॉन मुष्रा पति क्या अला हाँ पती पतनी साथी रहते हैं, सुबह उढने से पहले सबसे पहले हैं कि उसरी काणि में देखते हैं बख्ष्णी जी का फूजन किया और जगड़ा होने लगा कि हम लेंगे हम लेंगे हम लेंगे समने निष्चे किया बहुत देखो ऐसा है कि इनको एक माला दे देते हैं जिसको ये पसंद करेंगी उसके साथ शाधी करने की नो प्रावब्ला कोई समस्या निया सब्सक्राइब ठीक है चलो माल बाते हैं सबसे पहले लाइन में दुर्वासा जीनी है जब लक्षमी ने देखा तो मन में सोचती है कि तपस्वी तो बहुत अच्छा है वो बहुत क्रोधी है बहुत गुसा करता है किसी दिन गुसा करने से रोज मार पीट होगा तो छोड़ देती है जो बहुत क्रोधी होते याद रखना वो लक्षमी जी नहीं देती है उनके जीवन में लक्षमी का कृपा नहीं रहता है इसका मतलब ये है गाउं में कहावत है कि बन्या नरम सासन गरम और कन्या को सरम होना चाहिए ठीक है नरम मतलब अपना काम निकाल लो बस बास करते है आज तीनों उल्टा हो गया है आगे व्यस्पति जी मिलते हैं ये ज्यानी तो बहुत है पर आसक्त सुभावाले हैं इनके जीवन में न मतलब चीजों से बहुत उल्जिये हुए जोड़े हुए है तो कहती है इनके साथ नहीं गयाना है ये वस्टू में उल्जिप पर पर ये हुए ब्रह्मा जी मिलते हैं ये काम ना बिजय न ही इनका एक बार एक ऐसा व्यवख प्रसंग आता है कि अपने पुत्री पर हम्याव हो गया था नहीं है तो जो जो ठीक अवी है नो उनके पास लक्ष मीनी है नो अब ढ़ेवराई इंद्र आते हैं सामने तो सोचती है एक पर हमें सब भागता रहता है भाग ना भाग जब दूस्त ड़या दे भाग के छोड़ा ज़़ा है पते चला कोई पीछे पुड़ा तो आखो भी छ जो बिजनस्मेनों से बहुत साहस करते हैं एक करोनों पर लगा के बिजनस स्कार्ट किया तो इतना साहस है कि कुछ फायदा होगा कुछ नुक्सानों का देखा जाएगा और जो डर पोग लोग है नो कहेंगे एक करोनों पर न क्या करो या तो जमीन खईतो या बैग में डाल तो पांच जार हर महीने का सूज मिलेगा अपना रोटी डाल चल जाएगा सनकात ही मिलते हैं सनंगन सनाता सनथ कमार या राच चलिए कई बार वो जलते हैं तो इन्हें कहते कि ही तो बैरागी लोग है इंको धन देने से फैदा क्या उठा के दूसरे को दे दे लिए अब मा लग की सावी से साधी कर लिया छोड़के भाग जाएगा तो उसका जीवन ही बर्पाद हो जाएगा इसलिए उसको भी नहीं चुनती है लक्ष्म होई है जो साधु हाथ मालोग होते हैं वह सामाने तोर पर उनके पास रक्ष्मी होती नहीं इधर से आती है इधर से सरग जा लक्ष्मी ने पूछा ये कौन है सबी लोग लेकार नाराण है लक्ष्मी ने कहा देखो सरगन संपंध तो यही है किन्तो इसमें भी दूसर से मेरा स्वयंबर हो रहा है और ये निशीन सोकर सोया पढ़ा हुआ है